नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में जहां पे मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ State Bank of India के सभी की सभी schemes के उपर क्या-क्या rate of interest चल रहा है किस प्रकार के दस्तावेज आपको चाहिए होते हैं और किस तरीके से आप इसका account open कर सकते हैं इन सभी चीजों के बारे में आज बात करेंगे और वीडियो पसंद आएगा आपको अगर वीडियो पसंद आए तो like कीजेगा शेर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलेगा क्योंके हम आपके लिए सी तरह की interesting, amazing वीडियो लेकर के आते रहते हैं दोस्तों मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं आपी का अपना यूटूब चैनल मिस्टर कर्ष्यों चैनल दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते और बात करते हैं सबसे पहले सबसे बहतरीन इसके सुकन्या समरिद्धी योजना के बारे में जी हाँ दोस्तो अगर सुकन्या समरिद्धी योजना का अकाउंट अगर आप ओपन करना चाहते हैं यहाँ पे सबसे बहतरीन रेट ओफ इंटरस्ट अभी तक आपको मिलेगा यहाँ पे स्टेक बैंक आफ इंडिया के अंदर जो की है 8.6 परतिशत का जी हाँ दोस्तों 8.6 परसेंट का रेट ओफ इंटरस्ट अभी आपको मिल रहा है आपको अकाउंट ओपन करना है स्रिफ और स्रिफ करना है कुछ नहीं आपको अगर आपके घर में कोई भी बेटी है जिसके लिए आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं सिम्पली निरिस ब्रांच में जाकरके आप विजिट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मैंने पीडियेफ लिंक दे दिया है सुकन्या समृद्धी योजना के फॉर्म का आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और उसको प्रिंट आउट करके फिल भी कर सकते हैं और दोस्तों अगर आप यह चाहते हैं के फॉर्म को किस तरीके से फिल किया जाता है तो आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में मैं उसके लिए भी एक डैडिकेट वीडियो बना दूँगा आप दोस्तों बढ़ते हैं अपनी दूसरी स्किम की तरफ जो की है पॉब्लिक प्रॉबिडेन्ट फण्ड यहां दोस्तों पोस्त ओफिस ऑफ इंडिया की तरह ही स्टेट बैंक ओफ इंडिया भी आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है जहां पर आप प्लिक प्रॉबिडेन्ट फण अकाउंट ओपन कर सकते हैं स्टेट बैंक ओफ इंडिया के साथ जहां पर दोस्तों आपको 8% का rate of interest देखने को मिलता है 8% के rate of interest के साथ साथ मैं आपको बता देता हूँ ID proof, residence proof आपको चाहिए account opening form चाहिए account open करने के लिए किसी भी नीर्स branch में जाकर कि आप simply visit कर सकते हैं और आपका account open हो जाएगा चले दोस्तों बढ़ते हैं अगली scheme के तरब जो की है recurring deposit जी हां दोस्तों RD account आपने सुना होगा बहुत सारे videos आपने YouTube के उपर देखे होंगे इसको कहते है recurring deposit हिंदी के अंदर इसको कहते है आवरती जमा योजना अगर दोस्तों आवरती जमा योजना के अंदर अगर आप अपना account open करना चाहते हैं तो यहां पर जो rate of interest आपको मिलेगा 6.4% से लेकर के 6.8% तक का rate of interest आपको यहां पर देखने को मिलेगा इसके लावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ अकाउंट किस तरीके से open कर सकते हैं एक ID proof चाहिए, Residence proof चाहिए, साथ में चाहिए account opening form जिसका link मैंने दे दिया वीडियो की description में आप जाकर के वहां से recurring deposit का form भी आप download कर सकते हैं और बहुत ही असानी से nearest branch के अंदर आप recurring deposit का account भी open कर सकते हैं चैने दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते और बात करते हैं State Bank of India की FD यानि Fixed Deposit Interest Rate के बारे में Fixed Deposit Interest Rate में अलग-अलग rate of interest आपको देखने को मिलेंगे सबसे कम rate of interest आपको देखने को मिलेगा दोस्तों 4.5% का इसके अलावा दोस्तों आपको जो rate of interest देखने को मिलेगा highest वो मिलेगा 6.25% का जो की सबसे highest है अब दोस्तों यहां पे एक साल के लिए अलग rate of interest है दो साल के लिए अलग rate of interest है आते हैं वो आपके उपर डिपेंड करता आप एक बर उसको अच्छी तरीके से देख लिजेगा और ये हैं सारी की सारी स्किम जहां पर अच्छी तरीके से आपको रेट ओव इंट्रेस्ट मिल रहा है और दोस्तों कल का एक बहतरीन वीडियो आने वाला है अगर आप स्टेट बेंक ऑफ इंडिया से पैंशन लेना चाते हैं एक ऐसा प्लान में आपको बता हुआ है जहां पे आपको इस टेट बैंक ऑफ इंडिया निंगल आकी ज्रीव आपके बुरह बड़ापय की पूरी की पूरी गरेवान्टी लेगा बल्कि आपको बुरह आपको आशारेंस भी साथ में और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जी आंदोस्तों चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपका दिल में कोल भी सवाल इसे जाओ कमेंट बॉक्स में जागर या आप हमें कमेंट कर सकते हैं मैं मिलता हूं आप से ऐसी किसी इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तले के लिए ताम से विदा गुडबाई टेक